जानिये ओडिशा स्थित सूर्य कोणार्क मंदिर का इतिहास और मंदिर से जुड़े रोचक तथ्य। हर साल जब देश और दुनिया भर से पर्यटक ओडिशा आते हैं, तब खास तौर पर पुरी स्थित कोणार्क सूर्य मंदिर के दर्शन जरूर करके जाते हैं। कोणार्क सूर्य मंदिर का निर्माण राजा नरसिंह देव ने 13वीं शताब्दी में करवाया था। यह मंदिर मुख्य रूप से सूर्य देव को समर्पित है। यहाँ रोज सूर्य देवता की पूजा की जाती है। कोणार्क नाम दो संस्कृत शब्दों कोना और संदूक को जोड़कर नाम दिया है। कोना का अर्थ कोण है और संदूक का अर्थ सूर्य है। इस मंदिर की वास्तुकला काफी आधुनिक है। संपूर्ण मंदिर स्थल को एक 12 जोड़ी चक्रों वाले 7 घोड़ों से खींचे जाते सूर्यदेव के विशालकाय रथ के रूप में बनाया है। ये 12 जोड़े हिंदू कैलेंडर के 12 महीनों का प्रतिनिधित्व करते हैं। जोड़ी के दो पहियों में एक महीने के सूर्य का पक्ष और कृष्ण पक्ष का वर्ण है। कोणार्क मंदिर को 24 पहियों पर खूबसूरती से सजाए गए रथ के रूप में डिजाइन किया गया था। मंदिर रचना के पीछे वैज्ञानिक नीति थी कि चुंबक को मंदिर के ऊपरी हिस्से में इस तरह से स्थापित किया जाए कि मंदिर की मुख्य प्रतिमा हवा में हो। इस मंदिर में चुंबकों को इस तरह से स्थापित किया गया था कि जैसे ही सुबह सूर्य की पहली किरण मंदिर के अंदर प्रवेश करती थी, मंदिर के अंदर स्थापित प्रतिमा वाली जगह हीरे की तरह चमक उठती थी। रथ का प्रत्येक पहिया व्यास में लगभग 10 फुट चौड़ा है और रथ 7 शक्तिशाली घोड़ों द्वारा खींची जा रही है। रथ के 7 घोड़ों के नाम गायत्री, बृहति, उष्णी, जगती, त्रिशुभा, अनुशुधुबा और पंक्ति है। कोणार्क मंदिर के प्रवेश द्वार में दो समान मूर्तियां हैं जो विनाश की ओर निर्देशित हैं। दो शेर हैं जो उनके नीचे दो हाथियों को पकड़े हुए हैं और उनके नीचे मनुष्य की मूर्ति दफन है। मंदिर के चित्रण में मनुष्य के जीवन में आने वाले प्रमुख समस्या यानी धन और शक्ति को दर्शाया गया है। ये स्पष्ट रूप से निर्देशित करता है कि लालच और अहंकार मनुष्य के नाश का कारण बनती है। सूर्य के रथ के रूप में इस मंदिर का निर्माण लाल बालुई पत्थर और काले ग्रेनाइट से किया गया है। इसे पत्थर पर उत्कृष्ट मूर्तिकला करके बहुत ही सुंदर बनाया गया है। आपको बता दें कि असल में इस मंदिर को बनाने के लिए इस्तेमाल किए गए पत्थर भारत के बाहर से लाए गए थे, क्योंकि यह मंदिर समुद्र किनारे है जो बाकी देशों के मार्गों को जोड़ता है और अन्य देशों से पत्थर लाने के लिए ज़्यादातर समुद्री मार्ग का उपयोग किया जाता है। इससे पता चलता है कि भारत उस समय यानी 12वीं 13वीं शताब्दी में भी अन्य देशों के साथ व्यापार करता था। कोणार्क मंदिर 3 प्रकार के पत्थरों का उपयोग करके बनाया गया था, जिनका नाम है क्लोराइट, लैटराइट और खोंडलाइट। पहले मंदिर बंगाल की खाड़ी के समुद्र तट पर हुआ करता था, लेकिन समय के साथ समुद्र का पानी मंदिर से दूर हो गया।
उस समय मंदिर का उपयोग बंगाल की समुद्र तट से मल्लाहों के लिए लैंडमार्क के रूप में किया जाता था। आज के समय में इसके कई भाग ध्वस्त हो चुके हैं, कारण अज्ञात है। कई लोग मानते हैं कि प्राकृतिक आपदाओं के कारण मंदिर क्षतिग्रस्त हो गया, मगर कई लोग ऐसा भी मानते हैं कि ध्वस्त होने का मुख्य कारण मुगल शासकों द्वारा किए गए आक्रमण थे। इसके अलावा आज जो मंदिर मौजूद है वह ब्रिटिश इंडो युग की पुरातात्विक टीम के संरक्षण प्रयासों के कारण पुनर्आरंभ किया गया था। ये अभिलेख संस्कृत भाषा में ओडिया लिपि में लिखे गए थे और ताड़ के पत्ते की पांडुलिपियों यानी हाथ से लिखी किताब के रूप में संरक्षित किया गया है। ये रिकॉर्ड 1960 के दशक में एक गांव में खोजे गए थे और फिर कुछ समय बाद भाषा बदल दी गई थी। कोणार्क मंदिर के प्रत्येक भाग पर देवी देवताओं, नृतकों, जीवन को चित्रित करने वाले चित्र आदि के साथ स्थापत्य निर्माण का चमत्कार को चित्रित किया गया है। कोणार्क मंदिर अपने आप में एक आकर्षक केंद्र है।
सही और सटीक खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए TSR digital TV.
TSR Digital TV, opinion to impact.